Everyone, नमो नमः। Welcome to our YouTube channel. पर आज मैं आपको कक्षा सातवीं के संस्कृत भाषा का प्रथम पाठ वन्दना पढ़ाऊंगी। वन्दना का अर्थ होता है प्रेयर, मीन्स प्रार्थना। आप सब जानते ही हैं कि कोई भी भाषा सीखने से पहले उस भाषा का महत्व समझना चाहिए। तो मैं आपको संस्कृत भाषा का महत्व समझाऊंगी। हमारी भारतीय संस्कृति में वेद, पुराण, उपनिषद और ग्रंथ संस्कृत भाषा में लिखे हुए हैं। इसीलिए संस्कृत भाषा भारतीय भाषाओं की जननी है। दुनिया की सबसे साइंटिफिक लैंग्वेज संस्कृत भाषा है। नासा ने भी साबित किया है कि साइंस के बड़े बड़े तथ्य संस्कृत भाषा में छिपे हुए हैं। संस्कृत भाषा सीखने से हम हमारे देश की संस्कृति और संस्कार से जुड़े रहते हैं। तो आओ हम वन्दना पाठ में दिए गए संस्कृत श्लोक का गान करके संस्कृत पाठ का शुभारंभ करते हैं। स्टूडेंट, श्लोक का गान करने से पहले हम श्लोक के शब्दार्थ को समझेंगे। सर्वभूतेषु मीन्स इन ऑल एनिमल्स, सब पशुओं में। यहाँ पर भू यानी भूलोक में रहने वाले सब जीव की बात की है। या देवी मीन्स the goddess, हे देवी। विद्यारूपेण in the form of learning, विद्या के रूप में। तस्यै मीन्स हर, संस्थिता एग्जिस्टेड विराजमान है। अब हम श्लोक का गान करेंगे। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी, हे देवी, सर्व यानी सब, भूतेषु भूलोक पर रहने वाले सभी जीव में, विद्यारूपेण विद्या के रूप में, संस्थिता विराजमान हो। हे देवी, आप सब जीव में विद्या के रूप में विराजमान हो। मैं आपको बार बार नमस्कार करती हूँ। यह श्लोक में सरस्वती माता की महिमा गाते हुए कहा है कि हे देवी सरस्वती, आप हम सब में विद्या ज्ञान के रूप में रहती हो। हम आपको शत शत वंदन करते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम श्लोक का इंग्लिश में ट्रांसलेशन करेंगे। Bowing bowing again and again to the goddess existed in the form of learning in all animals.
स्टूडेंट्स, अब हम सेकंड श्लोक के शब्दार्थ को समझेंगे। नित्य, सदा मीन्स ऑलवेज, हमेशा। पठामी मीन्स I read. पठ धातु है, पठ यानी पढ़ना। मैं मीन्स I यानी मैं। पठामी मीन्स मैं पढ़ती हूँ। वदामी मीन्स I speak. वद भी धातु है, वद यानी बोलना। वदामी मैं बोलती हूँ। सम्यक मीन्स वेल, अच्छा। ध्यायामी मीन्स मेडिटेट, ध्यान करना। स्टूडेंट, अब हम श्लोक का गान करेंगे। पठामि संस्कृतं नित्यं, वदामि संस्कृतं सदा, ध्यायामि संस्कृतं सम्यक्, वंदे संस्कृतमातरम्। पठामि संस्कृतं नित्यं, मैं नित्य संस्कृत पढ़ती हूँ। वदामि संस्कृतं सदा, मैं हमेशा संस्कृत बोलती हूँ। ध्यायामि संस्कृतं सम्यक, मैं संस्कृत भाषा का अच्छे से ध्यान करती हूँ। वंदे संस्कृत मातरम, संस्कृत भाषा रूपी माता को मैं वंदन करती हूँ। यह श्लोक में संस्कृत भाषा को माता मानकर संस्कृत भाषा की स्तुति करने में आई है। अब हम श्लोक का इंग्लिश में ट्रांसलेशन करेंगे। I always read Sanskrit, I always speak Sanskrit, I meditate in Sanskrit well, I bow to the mother Sanskrit language. Students, हम थर्ड श्लोक के मीनिंग समझेंगे। दीप ज्योति means O lustre of lamp, हे दिए की ज्योत। कल्याणम मीन्स वेल विशिंग, शुभ कामना देना। आरोग्यम मीन्स हेल्थ, तंदुरुस्ती। धन संपदम मीन्स वेल्थ, धन संपत्ति। करोतु मीन्स do, करना। शत्रु बुद्धि विनाशाय for destruction of enemies evil thoughts, शत्रु की बुद्धि का विनाश हो। बच्चों, अब हम श्लोक का गान करेंगे। शुभम करोतु कल्याणम आरोग्यम धन संपदम शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योति नमोस्तुते। यह श्लोक में दिए की ज्योत की महिमा गाते हुए कहा है, कि दीप ज्योतिर्नमोस्तुते, हे दिए की ज्योत, हम तुमको नमस्कार करके कहते हैं कि शुभम करो तू, आप मेरा शुभ करो। कल्याणम, आप मेरा कल्याण करो। आरोग्यम, आप मुझे अच्छी तंदुरुस्ती दो। धन संपदम, मुझे धन संपत्ति दो। शत्रु बुद्धि विनाशाय, मेरे जो भी शत्रु है उनकी बुद्धि का विनाश करो, क्योंकि शत्रु की बुद्धि का विनाश हो जाएगा तो वो हमारे परम मित्र बन जाएंगे। स्टूडेंट्स, यह श्लोक में दिए की ज्योत को ईश्वर स्वरूप मानकर प्रार्थना की गई है कि मेरे जीवन में कल्याणकारी कर्म हो, मेरा आरोग्य अच्छा हो, मुझे जीवन में मेहनत से धन की प्राप्ति हो और सब लोग मेरे मित्र बने। हम श्लोक का इंग्लिश में ट्रांसलेशन करेंगे। O lustre of the lamp, do auspicious well wishing, healthy and wealthy, bowing to you your destruction of enemies evil thoughts. Students, अब हम फोर्थ श्लोक के मीनिंग समझेंगे। मुकम मीन्स टू the dumb, जो बोलते नहीं हैं, जो लोग गूंगे हैं। वाचालम करोति मीन्स मेक स्पीकिंग, बोलने लगते हैं। पंगुम मीन्स टू the handicap, जो विकलांग है, जो चल नहीं सकते हैं। गिरी मीन्स माउंटेन, पर्वत। लंघयते मीन्स मेक क्रॉसिंग, पार कराते हैं। तम मीन्स हीप। स्टूडेंट्स, हम श्लोक का गान करेंगे। मुकम करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानंद माधवम। परम आनंद माधवम मीन्स परम आनंद माधवम। यहाँ हमें इन तीन शब्दों को समझना है। परम आनंद स्वरूप माधव, माधव यानी श्री हरि विष्णु भगवान। यत् कृपा तमहम वंदे, आपकी कृपा को मैं वंदन करती हूँ, क्योंकि मुकम करोति वाचालम, आपकी कृपा से गूंगे होते हैं वो बोलने लगते हैं। और पंगुम लंघयते गिरिम, जो विकलांग है वो पर्वत को भी क्रॉस कर देते हैं। यह श्लोक में श्री हरि विष्णु भगवान की महिमा का वर्णन किया है। अब हम श्लोक का इंग्लिश में ट्रांसलेशन करेंगे। I bow to the delightful God Shri Vishnu whose grace make The dumb speaking and gives strength of crossing a mountain to the handicap. Student, vandna पाठ में माँ सरस्वती, दिए की ज्योत और श्री हरि विष्णु भगवान की महिमा का सुंदर गान किया है। आपको भी स्वयं यह श्लोक का गान करना है। यहाँ पे पाठ कंप्लीट होता है। Thank you. नमो नमः। वंदे संस्कृत मातरम।